Hello everyone, welcome to studytime with new informative video. Allahabad High Court से आर ओ ए आर ओ 2021 की वैकेंसी बहुत ही जल्द आने वाली है और आप लोग इसकी तैयारी में निश्चित तौर पर बहुत ही मेहनत के साथ लगे होंगे। तो एक जो Allahabad High Court से एक लेटेस्ट अपडेट पता चली है, हम आज उसके बारे में बात करने वाले हैं। इसके पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि सरकारी नौकरी से संबंधित सभी अपडेट यहाँ पर समय-समय पर मिलती रहती है। तो अब हम बात करने वाले हैं Allahabad High Court से जो आर ओ ए आर ओ की वैकेंसी आने वाली है उसके एग्ज़ाम के बारे में। तो जैसा कि आपको पता होगा कि जो Allahabad High Court R O A R O का एग्ज़ाम जो एजेंसी करवाती थी वो एजेंसी अब बदल चुकी है। तो अब जो नई एजेंसी है वो नए तरीके से एग्ज़ाम करवाएगी और पैटर्न में क्या बदलाव करती है, सिलेबस में क्या बदलाव करती है, ये सब बातें तो देखने वाली होंगी। और जब इसका विस्तृत जो नोटिफिकेशन है वो जारी होगा उसमें ही सारी चीज़ें क्लियरली पता चलेंगी। लेकिन अभी जो जानकारी मिली है वो ये है कि जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आर ओ ए आर ओ का जो एग्ज़ाम होता है इसमें पहले आपका प्री होता है, प्री के बाद आपका जो मेंस है यानी कि टाइपिंग स्टेज 2 वो होता है। और जब आप प्री की कट ऑफ पार कर लेते हैं, जितना की कट ऑफ जाती है आप सभी जानते हैं, एक सौ सत्तावन पिछले बार गई हुई थी, एक सौ सत्तावन, अंठावन, उनसठ, साठ, इतना जाता ही रहता है कट ऑफ। तो 160 एवरेज जो है लगभग इतना ही कट ऑफ जाता है। तो इस कट ऑफ को जब आप पार कर लेते हैं तो चुने हुए जो बच्चे हैं उनको स्टेज 2 देने को मिलता है यानी कि टाइपिंग टेस्ट। और उसमें जो बच्चे 49, 50 जितने भी नंबर ले आएँ प्री के हिसाब से और जो मेंस है उन दोनों को जोड़कर जो कट ऑफ बनती है उस आधार पर आपका जो फाइनल सिलेक्शन है वो होता है। ये पूरा कंप्लीट जो प्रोसेस है वो इस एग्ज़ाम का है। लेकिन अब जो नई एजेंसी आई है वो किस तरह से इसे कराने वाली है ये देखने वाली बात होगी, क्योंकि अभी जो बातें पता चली हैं, जो अभी Allahabad High Court से जो इन्फॉर्मेशन मिली है वो ये है कि जैसा आपका प्री का एग्ज़ाम होता था वो सेम वैसा ही होगा। मतलब पैटर्न में कुछ बदलाव हो सकता है कर दे, बट जो एग्ज़ाम का प्रोसेस था सेम वैसा ही होने वाला है। लेकिन जो स्टेज 2 था यानी कि टाइपिंग टेस्ट, जो कि एक महत्वपूर्ण रोल प्ले करता है, टाइपिंग एक महत्वपूर्ण रोल प्ले करती है Allahabad High Court R O A R O exam में। तो अब जो ये टाइपिंग है ये आपकी टाइपिंग पहले ही करवा ली जाएगी, यानी कि जो भी इस फॉर्म को भरेगा उन सबको प्री के साथ साथ टाइपिंग का टेस्ट भी देना होगा। मतलब दोनों जो आपके एग्ज़ाम हैं वो एक साथ होंगे। पहले आपका स्टेज 1 का एग्ज़ाम होगा और स्टेज 2 में आपसे ये करवा लिया जाएगा। जैसा कि आप लोक सेवा आयोग में देखते हैं, पहले आपका जीएस का पेपर हो जाता है, फिर सी सैट का पेपर हो जाता है। तो हो सकता है ऐसा ही कुछ ये लोग भी करने वाले हों।
सुबह टाइम आपको स्टेज वन जो है, जो डिस्क्रिप्टिव पेपर है, सॉरी ऑब्जेक्टिव पेपर है जो आपका, वो करवा लिया जाएगा और उसके बाद शाम टाइम में, इवनिंग टाइम में आपसे टाइपिंग करवा ली जाए और जो फाइनल रिजल्ट है वो एक साथ जारी कर दिया जाए। अब ये टाइम बचाने के लिए कर रहे हैं कि जल्दी सारी जो प्रोसेस है वो कंप्लीट हो जाए या क्या है, ये सारी चीज़ें तो अभी नहीं पता चली हैं। लेकिन अभी जो जानकारी मिली है वो यही है कि आपका प्री का और जो मेंस है यानी कि टाइपिंग, वो एक साथ करवाए जा सकते हैं। हालांकि अभी इस चीज़ पर हंड्रेड परसेंट श्योरिटी नहीं है कि ऐसा कुछ होने वाला है, लेकिन ऐसा कुछ होता है तो मुझे नहीं लगता है कि विद्यार्थियों को इससे कोई परेशानी होने वाली है। हाँ, परेशानी उन विद्यार्थियों को निश्चित तौर पर होगी जिनकी अभी कहीं ना कहीं टाइपिंग उतनी मजबूत नहीं है, उतनी अच्छी नहीं आती है जितनी होनी चाहिए। अगर आपकी टाइपिंग स्पीड 40 के आसपास है तो आपको कोई भी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, पहले हो या बाद में हो, टाइपिंग कभी भी हो आप कर लेंगे। लेकिन जिन्हें टाइपिंग आती ही नहीं है और ये सोच के बैठे थे कि प्री के एग्ज़ाम के बाद एक महीने का, दो महीने का जितना भी टाइम मिलता है तो उसमें टाइपिंग सीख लेंगे और स्पीड बढ़ा लेंगे, तो वो मौका उन लोगों को शायद ना मिल पाए। दोनों जो एग्ज़ाम है वो आपके एक साथ करवा लिए जाए। और अगर दोनों एग्ज़ाम एक साथ करवाए जाते हैं तो मुझे ये चीज़ काफ़ी अच्छी लगी अगर ऐसा कुछ हो जाता है, क्योंकि आपने देखा था कट ऑफ कितनी गई थी, एक सौ सत्तावन कट ऑफ गई, और अगर आप 50 में 50 भी लेकर आ रहे थे टाइपिंग में तो भी आपका फाइनल सिलेक्शन नहीं हो रहा था। तो अब अगर दोनों एग्ज़ाम एक साथ हो जाएंगे, प्री और उसके साथ मेंस में जो टाइपिंग है आपकी, वो दोनों को मिला के जो कट ऑफ जाएगी, अगर ऐसा कुछ है तो बहुत अच्छी चीज़ होने जा रही है, जो मुझे पर्सनली लग रहा है। बाकी आप लोगों के क्या विचार हैं, आपको क्या लगता है, आप कमेंट सेक्शन के माध्यम से बता सकते हैं। और इस संबंध में अगर कोई और अपडेट आती है तो आपको जो जानकारी हमारे चैनल के माध्यम से प्राप्त हो जाएगी। Thank you.